आखिर engine cc का क्या मतलब होता है, आइए मैं आपको प्रैक्टिकली बहुत आसान तरीके से समझाता हूं। देखो, अक्सर आप सुनते हो कि 100 CC, 200, 400, 600, 1000 CC का engine है, तो आखिर ये engine cc होता क्या है, आइए मैं आपको समझाता हूं। अब यहाँ पे आप देखो, ये है सिलेंडर ब्लॉक और सारा खेल इस सिलेंडर का है। यहाँ पे आप देखो, सिलेंडर जो यहाँ से स्टार्ट होके इसके अंदर में ये यहाँ पे एंड हुआ है। engine cc में जो CC होता है उसका फुल फॉर्म होता है क्यूबिक कैपेसिटी। किस चीज की कैपेसिटी? इस सिलेंडर की कैपेसिटी। जब आप engine को स्टार्ट करते हो तो ये जो पिस्टन है, इस पिस्टन का इस सिलेंडर के अंदर में अप डाउन मूवमेंट होते रहता है। इस पिस्टन का सिलेंडर के अंदर में अप डाउन मूवमेंट करने के लिए ये जो एरिया है, जो इसका वॉल्यूम है, जो यहाँ पे स्पेस है, आसान लफ्जों में कहना हो तो ये जो जगह है यही होता है engine cc. अगर 150 CC का engine होगा तो यहाँ पे जो वॉल्यूम होगा वो होगा 150 सेंटीमीटर क्यूब। जैसे engine का साइज बड़ा हो जाता है, मान लीजिए 400 CC का engine है तो ये जो हमारा सिलेंडर है इसका साइज भी बड़ा हो जाएगा, 400 सेंटीमीटर क्यूब।